हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel equity2Commodity में स्वागत करते हैं। तो आज हम इस वीडियो में रेनबो हॉस्पिटल्स का जो आईपीओ आने जा रहा उसके ऊपर बात करने जा रहे हैं और ये आईपीओ 27 अप्रैल को ओपन होगा और 29 अप्रैल को क्लोज होगा। तो आज हम इस वीडियो में rainbow ipo का कंप्लीट डिटेल एनालिसिस करके आपको बताएंगे कि इस आईपीओ का फाइनेंशियल्स कैसा है, वैल्यूएशंस कैसा है, ओवरव्यू के ऊपर भी हम बात करेंगे। साथ ही साथ ग्रे मार्केट इन डब्बा बाजार में इस आईपीओ का कैसा डिमांड चल रहा है वो सब आपको बताएंगे और आपको अल्टीमेटली बताएंगे कि इस आईपीओ में आपको अप्लाई करना है या फिर इसको अवॉइड करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम रेनबो हॉस्पिटल्स आईपीओ के वेबसाइट पे आना चाहेंगे। देख सकते हैं ये आपका रेनबो चिल्ड्रंस हॉस्पिटल का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे अगर हम ड्रैग करके नीचे की तरफ जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डिफरेंट टाइप ऑफ सर्विसेज आपको प्रोवाइड करता है, from paediatric oncology to paediatric gastroenterology. तो ये देख सकते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ सर्विसेज आपको प्रोवाइड करता है। तो चलिए अब हम इसके ओवरव्यू के ऊपर देखते हैं, फिर हम इसके आईपीओ ऑब्जेक्टिव, स्ट्रेंथ, वीकनेस सबके ऊपर एक एक करके बात करेंगे। तो अगर हम इसके ओवरव्यू के ऊपर बात करें तो देख सकते हैं इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएगा आपको हमारे website equity2commodity dot in पे विजिट करके इसके बारे में आप कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। सबसे पहले अगर हम rainbow children's and medicare limited hospital की बात करें, जो कि इसका ऑफिशियल और कंप्लीट नेम है, ये आपका एक मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल है जो कि आपको डिफरेंट सर्विसेज प्रोवाइड करता है। मेनली ये आपका पेडियाट्रिक, मैटरनिटी और गायनकोलॉजी फील्ड में ये सर्विसेज प्रोवाइड करता है और इसके लिए ये आपका एक बेहतरीन हॉस्पिटल चेन भी है। यहाँ पे हॉस्पिटल चेन हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इसके पास सिंगल एक हॉस्पिटल नहीं है, इसके पास टोटल 14 हॉस्पिटल्स हैं और 3 क्लिनिक भी है जिसका प्रेजेंस 6 सिटीज़ में है। और इसके अलावा इसके पास टोटल नंबर ऑफ जो बेड है वो है 1500 है एज ऑन सितंबर 2021। तो यहाँ पे अगर हम मैटरनिटी सेक्टर या फिर पेडियाट्रिक हेल्थ केयर सेक्टर की बात करें तो ये अपने कंप्यूटर के मामले में बहुत ज़्यादा आगे है। कंप्यूटर के मामले में देखें तो इसके पास टोटल नंबर ऑफ बेड जो है वो 1500 है और इस फील्ड में जितने भी हॉस्पिटल है उससे कहीं ज़्यादा इसके पास बेड है। और यही मेन रीजन है जिसके कारण से इसका जो फाइनेंशियल ट्रैक रिकॉर्ड है वो भी काफ़ी बेहतरीन है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपको और भी अलग-अलग तरह के डिफरेंट टाइप ऑफ सर्विसेज आपको प्रोवाइड करते हैं। और अगर हम इसकी बात करें तो ये आपका ट्वेंटी फोर इंटू सेवन ओपन रहता है, इसमें इमरजेंसी फैसिलिटी भी है, सारे कुछ फैसिलिटी यहाँ पे प्रोवाइड किए हुए हैं। तो ये आपका ये वन ऑफ द बेहतरीन हॉस्पिटल है जिसका आईपीओ आपको 27 अप्रैल को आने जा रहा है। तो इसमें अप्लाई करना या अवॉइड करना इसको, उसके ऊपर हम आगे बात करेंगे। उससे पहले हम हॉस्पिटल इंडस्ट्री के ओवरव्यू के ऊपर बात करना चाहेंगे।
क्यों ओवरव्यू के ऊपर बात करें? क्योंकि हॉस्पिटल इंडस्ट्री का हमें ग्रोथ भी पता होना चाहिए। अगर इसका ग्रोथ हमें ज़्यादा नहीं दिखेगा तो फिर इस सेक्टर के जो भी कंपनी होंगे उसका भी ग्रोथ ज़्यादा नहीं दिखेगा। अगर इसका ग्रोथ ज़्यादा है तो इस सेक्टर का जो मीडियम कंपनी होगा, जो एवरेज कंपनी होगा, वो भी आपका काफ़ी तेज़ी से ग्रो करता हुआ दिख सकता है। इसलिए इंडस्ट्री का ओवरव्यू भी होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए यहाँ पे हम हॉस्पिटल इंडस्ट्री के ओवरव्यू के ऊपर बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले अगर आप हॉस्पिटल मार्केट साइज की बात करें इंडिया में, तो इसका मार्केट साइज है आपका 4270 बिलियन और ये इंडस्ट्री आपको काफ़ी तेज़ी से ग्रो करता हुआ दिखेगा और ये इंडस्ट्री आपको 13% सी ए जी आर के साथ ग्रो कर रहा है और ये 13% सी ए जी आर के साथ ग्रो किया है in the period between 2016 and 2020 और यहाँ पे उम्मीद है कि सेम सी ए जी आर के साथ ये आगे भी ग्रो करेगा। अगर हम इस हॉस्पिटल का जो स्पेसिफिक बिजनेस मॉडल है मैटरनिटी मार्केट, अगर हम इसके ऊपर फोकस करें तो मैटरनिटी मार्केट भी आपका लगभग 8% सी ए जी आर के साथ ग्रो किया है। कौन से पीरियड में ध्यान देना, ये आपका 2016 से 2020 का डेटा है और यहाँ पे उम्मीद है कि आपका seven to eight percent C A G R के साथ ग्रो कर सकता है आने वाले टाइम में भी, यानी इन द फाइनेंस ईयर 2020 से लेकर 2026, यानी अगले 4-5 साल में भी ये 8% सी ए जी आर के साथ ग्रो कर सकता है। वहीं अगर हम यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो प्राइवेट सेगमेंट यहाँ पे आपका लगभग 11% टू 12% सी ए जी आर के साथ ग्रो करता हुआ दिखेगा और RAINBOW HOSPITAL भी आपका प्राइवेट सेगमेंट में ही आता है। तो यहाँ पे उम्मीद कर सकते हैं कि RAINBOW HOSPITAL भी आपका लगभग 10 टू 12% सी ए जी आर के साथ ग्रो करेगा। तो ये आपका 10 टू 12% सी ए जी आर के साथ ग्रो करता हुआ दिख सकता है क्या इसका मैटरनिटी मार्केट। वहीं अगर हम इसके पेडियाट्रिक मार्केट की बात करें तो पेडियाट्रिक मार्केट भी आपका 14% सी ए जी आर के साथ ग्रो किया in the period between F Y sixteen to F Y twenty, यानी लास्ट फोर फाइनेंशियल में ये आपका 14% सी ए जी आर के साथ ग्रो किया और उम्मीद है कि सेम सी ए जी आर के साथ यानी 14% सी ए जी आर के साथ आगे भी ग्रो करता हुआ दिख सकता है। तो ओवरऑल अगर हम एवरेज निकालें सारे इसके मार्केट का जो मेन बिजनेस है पेडियाट्रिक और मैटरनिटी मार्केट, तो उस लिहाज से ये हॉस्पिटल आपका लगभग 12% सी ए जी आर के साथ आगे भी ग्रो करता हुआ दिख सकता है फ्रॉम 2020 टू 2026, यानी अगले 4-5 साल आपका ये सी ए जी आर के साथ ग्रो करता हुआ दिख सकता है। तो ग्रोथ प्रोस्पेक्ट लिहाज से देखें तो ये हमें काफ़ी बेहतरीन दिख रहा है। चलिए अब हम इसके आईपीओ ऑब्जेक्टिव के ऊपर बात करेंगे। अगर हम इसके आईपीओ ऑब्जेक्टिव के ऊपर बात करें तो सबसे पहला जो आईपीओ से पैसा आएगा उसका यूटिलाइजेशन कहाँ पे करेगा, उसका यूटिलाइजेशन करेगा एनसीडी को रिडीम करने में। एनसीडी क्या होता है आपका नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर होता है। कंपनी ये किसी को देके वहां से पैसा उठा सकती है। अब उसको रिडीम करना भी होता है, कंपनी को वहां पे पैसा वापस करके ये वापस भी लेना होता है, ये उनको खरीदना भी होता है। तो कंपनी वही काम करेगी, ये एनसीडी जो इशू किया था उसको रिडीम करेगी और जिससे लिया था उसको वो पेमेंट कर देगी। उसके बाद जो न्यू हॉस्पिटल इसको सेटअप करना है उसके लिए जो भी एक्सपेंडिचर आएगा उसका भी पैसा आईपीओ से जो पैसा आएगा वहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। उसके बाद जो जनरल कॉर्पोरेट पर्पस है उसके लिए भी यूज़ किया जाएगा। तो आईपीओ का जो ऑब्जेक्टिव वो क्लियर है, यानी एक्सपेंशन में यूज किया जा रहा और जो एनसीडी पहले इशू कर दिया था उसको रिडीम करने में किया जा रहा। ऑब्जेक्टिव पॉजिटिव है, इसमें कुछ भी निगेटिव नहीं है। तो चलिए अब हम यहाँ पे इसके पॉजिटिव्स और निगेटिव्स के ऊपर भी बात करना चाहेंगे। तो यहाँ पे अब हम इसके पॉजिटिव्स के ऊपर बात करना चाहेंगे। अगर आप इसके पॉजिटिव्स के ऊपर बात करें तो ये इंडिया का one of the leading hospital chain है इन आपका पेडियाट्रिक, मैटरनिटी और गायनेकोलॉजी सेगमेंट की अगर हम बात करें तो। इसके पास काफ़ी स्ट्रॉन्ग और कंसिस्टेंट फाइनेंशियल ट्रैक रिकॉर्ड है। फाइनेंशियल परफॉर्मेंस इसका काफ़ी ज़बरदस्त है। जब हम इसके फाइनेंशियल्स पे आएंगे तो इसके बारे में भी आपको आइडिया मिल जाएगा। वहीं अगर हम इसके हॉस्पिटल नेटवर्क की बात करें, टोटल इसका 14 हॉस्पिटल नेटवर्क है, 3 क्लिनिक्स है जिसका प्रेजेंस आपका 6 सिटीज़ में है और टोटल नंबर ऑफ बेड की बात करें तो 1500 है, जो कि इसके कंपटीटर से कहीं ज़्यादा है। वहीं अगर हम यहाँ पे कुछ और इसके पॉजिटिव्स के ऊपर बात करें तो इसके पास काफ़ी एक्सपीरियंस और सीनियर मैनेजमेंट टीम है और ये आपका काफ़ी हाई कैलिबर मेडिकल प्रोफेशनल्स को अट्रैक्ट करता है, उसको ट्रेन करता है और उसको होल्ड भी करता है, उसको रिटेन भी करता है। ये खासियत बात है इस हॉस्पिटल में इसके पास high calibre medical professionals available हैं, जिसके कारण से हॉस्पिटल का एक अलग ही रेपुटेशन बना हुआ है, स्पेशली इन साउदर्न इंडिया। तो अब हम यहाँ पे इसके निगेटिव्स के ऊपर बात करना चाहेंगे और इसके ऊपर आपको खास ध्यान देना पड़ेगा। अगर आप इस आईपीओ के लिए जा रहे हैं तो सब कुछ छोड़ दीजिए, लेकिन निगेटिव्स आपको नहीं छोड़ना है। सबसे पहला, जो हॉस्पिटल का जो मेनली बिजनेस आता है, मेनली जो रेवेन्यू आता है, वो सिर्फ दो हॉस्पिटल से आता है, जो कि आपका बेस्ट है हैदराबाद और बेंगलुरु में। मोस्ट ऑफ द रेवेन्यू इसका सिर्फ इसी दो हॉस्पिटल से आता है, जो कि कंसंट्रेटेड है। अगर इन दोनों में से कोई एक हॉस्पिटल उतना बेहतर परफॉर्म नहीं करता है तो इसका जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है वो गिरता हुआ दिख सकता है। लेकिन अभी ये दोनों हॉस्पिटल काफ़ी बेहतरीन रन कर रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें तो कंपनी अपने मेडिकल प्रोफेशनल्स पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है। इसके पास हाई कैलिबर मेडिकल प्रोफेशनल्स है जिसको ये अच्छे तरीके से रिटेन कर पा रहा है। और ये किसी कारणवश अगर ये अपने हाई कैलिबर मेडिकल प्रोफेशनल्स को रिटेन नहीं कर पाता है तो फिर उसका इंपैक्ट इसके बिजनेस और फाइनेंशियल्स पे देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर हम इसके कुछ और निगेटिव्स के ऊपर बात करें तो इस फील्ड में काफ़ी इंटेंस कंपटीशन हमें देखने को मिल रहा है और इसी कारण से आने वाले टाइम में इसको अपना प्राइसिंग पे भी इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है, यानी प्राइसिंग भी कम करना पड़ सकता है अगर कंपटीशन इंक्रीज हुआ तो। उसके बाद इसके मार्जिन पे भी इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आपको ध्यान देना है, इसका जो बिजनेस है वो सीजनल बिजनेस है, यानी थ्रू आउट द ईयर इसका बिजनेस नहीं चलता है। मेनली अगर हम बात करें मार्च से मई के बीच में यहाँ पे मंदी छाया रहता है, इसका हॉस्पिटल सूखा पड़ा रहता है, ज़्यादा क्राउड यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है, यानी जो ये पीरियड है आपका उस पीरियड में हॉस्पिटल्स पेशेंट बहुत कम आते हैं।
वहीं अगर हम बात करें तो इसके some of the group companies हैं जो कि लॉसेज में है, और ध्यान देना लॉसेस में है कब से, from the last three financial year, यानी लगातार तीन फाइनेंशियल ईयर से वो नुकसान में है। तो इसका बर्डन भी इस कंपनी पे आता हुआ दिख सकता है, ये भी चीज़ आपको ध्यान देना पड़ेगा। निगेटिव्स है जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, निगेटिव्स पे ऊपर भी आपको फोकस करना पड़ेगा। और यहाँ पर मैं आपको इस आईपीओ के बारे में डिटेल से बता रहा हूँ, टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, दस से पंद्रह मिनट का टाइम लग सकता है, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। चार से पाँच मिनट में अगर आप सोचते हैं हम आईपीओ का ओवरव्यू कर लें और आईपीओ में सही तरीके से पैसा लगा लें, ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि पेटीएम आईपीओ और बहुत कुछ आईपीओ आया था, पॉलिसी बाजार, ये सब आईपीओ ने आपको अच्छी तरीके से सबक सिखाया। इसलिए अब आईपीओ एनालिसिस पे भी आपको टाइम देना पड़ेगा, तभी आप सही और सटीक आईपीओ फाइंड कर सकते हैं जो कि आपको प्रॉफिट बना के दे सकता है। तो चलिए अब हम इस आईपीओ के डिटेल्स के ऊपर बात करना चाहेंगे। तो सबसे पहले मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि आईपीओ जो ओपन हो रहा है 27 अप्रैल को ओपन होगा और 29 अप्रैल 2022 को ये क्लोज हो जाएगा। प्राइस बैंड की यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो प्राइस बैंड है इसका फाइव हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज़ से लेके five hundred forty two rupees per shares. Fresh issue यहाँ पे लगभग 280 करोड़ है और फ्रेश इशू से कंपनी क्या करेगी वो मैंने आपको आईपीओ ऑब्जेक्टिव में बता दिया था। उसके बाद ओएफएस भी रखा गया, लगभग 1315 करोड़ का यहाँ पे ओएफएस है, यानी मोस्टली पार्ट यहाँ पे ओएफएस रखा गया, यानी ये जो पैसा आएगा 1315 करोड़ वो जो लोग शेयर्स बेच रहे हैं उनके पास जाएगा, कंपनी के पास सिर्फ ये 280 करोड़ ही जाने वाला है। टोटल आईपीओ साइज की बात करें तो लगभग 1600 करोड़ का आईपीओ साइज है, लॉट साइज है आपका 27 shares and in multiple of 27 shares. और यहाँ पे अगर हम फेस वैल्यू की बात करें तो फेस वैल्यू जो यहाँ पे रखा गया वो लगभग आपका टेन रुपीज़ का फेस वैल्यू रखा गया। रिटेल एलोकेशन का 35% दिया गया जो कि एक अच्छी बात है। लिस्टिंग की बात करें तो बहुत एनएसई और बीएसई पे लिस्टिंग होने जा रहा है एज यूजुअल। मिनिमम अमाउंट अगर आप इस आईपीओ के लिए अप्लाई करते हैं तो सिंगल लॉट के लिए जाना पड़ेगा और मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगा fourteen thousand six thirty four. और अगर आप रिटेल कैटेगरी से अप्लाई करें तो मैक्सिमम आप यहाँ पे 13 लॉट के लिए जा सकते हैं, यानी आप यहाँ पे one lakh ninety thousand two forty two rupees के लिए जा सकते हैं अगर आप रिटेल कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हैं। तो ये हो गया आईपीओ का बेसिक डिटेल्स। बाकी आप यहाँ पे आईपीओ का अदर टाइमलाइन भी देख सकते हैं, कब आपको यहाँ पे रिफंड मिल जाएगा, अलॉटमेंट नहीं मिलता, लिस्टिंग डेट क्या है, वो सारा कुछ आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब हम इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करना चाहेंगे और इसके ऊपर आपको अच्छे से ध्यान देना है। और फाइनेंशियल्स की मैं बात करूं तो ये आपका है F Y nineteen, twenty, twenty one और first nine month of F Y twenty two का ये फाइनेंशियल्स डेटा है। अगर मैं यहाँ पे सबसे पहले टोटल रेवेन्यू के ऊपर बात कर लें तो total revenue F Y nineteen से ट्वेंटी में ज़बरदस्त इंक्रीज किया, ट्वेंटी वन में उतना ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिला, इनफैक्ट घटा ही है। लेकिन first nine month of F Y twenty two की बात करें तो वहाँ पे हमें काफ़ी ज़बरदस्त रिकवरी देखने को मिला है। इवन पहला नाइन मंथ में ही अभी तक का लास्ट थ्री इयर्स का देखें तो सबसे बेहतर रेवेन्यू यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। वहीं टोटल एसेट की बात करें तो टोटल एसेट भी ईयर ऑन ईयर आपका ग्रो ही कर रहा है। एफ वाई ट्वेंटी वन में थोड़ा सा कम जरूर हुआ लेकिन उतना ज़्यादा कम नहीं हुआ, फिर भी एफ वाई ट्वेंटी से बेहतर ही था।
अगर हम यहाँ पे पीएटी की बात करें, इन प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी एफ वाई ट्वेंटी वन में थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है, लेकिन एफ वाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू में ये ज़बरदस्त रिकवरी दिखा के अभी ही यानी फर्स्ट नाइन मंथ में ही इसने 126.4 करोड़ का प्रॉफिट बना लिया। नेट मार्जिन की बात करें तो नेट मार्जिन भी देख सकते हैं, ये भी काफ़ी पेस से ग्रो कर रहा है। एफ वाई ट्वेंटी वन में थोड़ा सा डिक्रीज जरूर हुआ था, लेकिन एफ वाई ट्वेंटी टू में देखिए मार्जिन भी काफ़ी तगड़ा है, 16% के मार्जिन के साथ ये ग्रो कर रहा है। इतना ज़बरदस्त मार्जिन के साथ प्रॉफिट भी ज़बरदस्त है। ये कंपनी का फाइनेंशियल्स काफ़ी बेहतरीन है, मैंने आपको पहले ही बताया था फाइनेंशियल्स ट्रैक रिकॉर्ड काफ़ी ज़बरदस्त है और यहाँ पे आपको ये क्लियर कट दिख रहा है। तो यहाँ पे अब हम रेनबो हॉस्पिटल्स आईपीओ के वैल्यूएशंस के ऊपर बात करना चाहेंगे, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप यहाँ पे वैल्यूएशंस के ऊपर बात करें तो ईपीएस 4.25 है, जो कि बहुत कम है, बिलो एवरेज इसको हम रखना चाहेंगे। पी रेशियो 121 से लेकर 127 है, जो कि बहुत ज़्यादा हाई है, और इस सेक्टर के अगर आप पीई की बात करें तो लगभग आपका 115 के करीब है, यानी सेक्टर पीई से ज़्यादा रखा गया, यानी यहाँ पे क्लियर कट है कि फाइनेंशियल्स बढ़िया है, लेकिन वैल्यूएशंस आपका महंगा रखा गया है। रिटर्न ऑन नेटवर्थ की बात करें ये भी आपका 10% से कम है, ये भी बिलो एवरेज हम इसको रखेंगे। आरओसी 10 से ऊपर है, चलिए ठीक ठाक है। ई बीटा अभी अपडेट नहीं हुआ, जैसे अपडेट होगा आप हमारे वेबसाइट Equity2Commodity डॉट इन पे आके चेक कर सकते हैं। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो 0.11 है, यानी ये कंपनी आपका ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है, जो कि इसके लिए एक पॉजिटिव चीज़ है। बुक वैल्यू की बात करें यानी एनएवी की बात करें तो वो आपका 48.82। अगर यहाँ पे हम upper offer price to book value की बात करें तो वो आता है 11.10, यानी 11 टाइम्स के करीब ये आता है। तो यहाँ पे भी थोड़ा सा हमें ये एक्सपेंसिव लग रहा है। तो चलिए अब हम इसके वैल्यूएशंस के ऊपर बात करेंगे, वैल्यूएशंस कैसा है उसको यहाँ पे हम रिव्यू करते हैं, फिर हम इसके कंप्यूटर से भी इसके वैल्यूएशंस का कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम पीई की बात करें तो पीई 120 है, उससे ऊपर ही है, तो ये बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है। और upper price to book value भी आपका 11 टाइम्स है, जो कि हाई रखा गया, 10 से कम रहता था, थोड़ा बहुत हम उसको कंसीडर कर भी सकते हैं, लेकिन ये आपका 10 से ऊपर है। और इसका प्रेजेंस भी सिर्फ आपका मोस्टली साउदर्न इंडिया में है, और इसका जो मोस्टली रेवेन्यू आता है सिर्फ दो हॉस्पिटल से आता है, पहला जो कि हैदराबाद में और दूसरा बेंगलुरु में, तो इसलिए ये ज़्यादा ट्रस्टेबल नहीं है। ईपीएस भी आपका बहुत कम है, आर ओ एन डब्ल्यू भी बहुत कम है। ओवरऑल एक लाइन में बोलेंगे एक्सपेंसिव और ओवर प्राइस्ड आईपीओ है, क्लियर कट है। क्यों बोल रहे हैं, चलिए उसके ऊपर हम बात करते हैं, मैं बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे हम अपोलो हॉस्पिटल से कंपेयर करते हैं, जो इस फील्ड का वन ऑफ द दिग्गज कंपनी है। अगर हम इसके पीई की बात करें तो 61 है, यानी इससे डबल वैल्यूएशंस तुम रखे हो। आखिर क्या है कि अपोलो से डबल वैल्यूएशंस यहाँ पे तुम रखे हो, पीई ज़्यादा रखे हो। इसका ईपीएस भी देख लीजिए, ईपीएस भी बेहतरीन है, उसका ईपीएस भी बहुत कम है, ईपीएस भी लगभग आपका 4.25 के करीब है।
उसके बावजूद भी वैल्यूएशंस अपना बहुत ज़्यादा हाई रखे हो। और सेक्टर पीई भी देख सकते हैं लगभग आपका 114.49 करीब है, यानी सेक्टर पीई से भी बहुत ज़्यादा हाई वैल्यूएशंस यहाँ पे रखा गया है। इस लिहाज से मैंने उस आईपीओ को एक्सपेंसिव बोला। दूसरा, तो यहाँ पे अगर हम फोर्टीज से कंपेयर करें तो देख सकते हैं फोर्टीज का जो मार्केट कैप आपका 20,000 से ऊपर का है और इसका पी आपका जस्ट 40 के करीब है, यानी अगर हम 40 से कंपेयर करें तो लगभग ये आपको 3 से 4 गुना ऊपर के वैल्यूएशन पे मिल रहा है। आखिर इतना भी तो नहीं बनता, वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है। और ईपीएस उसका 4.25 करीब है, यानी 40 से भी ईपीएस कम है, जो कि अभी उतना बेहतर परफॉर्म नहीं कर रहा, लेकिन उसके बावजूद भी इससे वैल्यूएशंस बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है। तो इस फील्ड के दो दिग्गज से हमने कंपेयर किया, अब यहाँ पे हम मैक्स हेल्थ केयर से भी कंपेयर कर लेते हैं कि इसके लिहाज से इसका वैल्यूएशंस कैसा रखा गया। अब देख सकते हैं इसका ईपीएस 5.68 है, यानी 4.25 से तो बेहतर ही है। और अगर हम इसके पीई की बात करें, पीई लगभग उससे आधा है, 71.69 करीब पीई है, यानी ये सेक्टर के दो तीन दिग्गज कंपनी है, फोर्टिस हो गया, अपोलो हो गया और मैक्स हेल्थ केयर हो गया। तीनों से वैल्यूएशंस ऑलमोस्ट डबल रखा गया, बहुत ज़्यादा वैल्यूएशंस रखा गया और मार्केट कैप में इन तीनों के बराबर तो है ही नहीं, इन तीनों से बहुत पीछे है। तो आपको बिजनेस सिर्फ दो हॉस्पिटल से चल रहा है और इसका लगभग ऑल ओवर इंडिया में प्रेजेंस है, उसके बावजूद भी आप इन सारे से ज़्यादा वैल्यूएशंस रख रहे हो, तो इस लिहाज से ये आईपीओ को हमने बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव बोला है। तो अब हम आपको बताते हैं कि इस आईपीओ से लिस्टिंग गेंस मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे हम इसके GMP को देखना चाहेंगे। 19 अप्रैल को यहाँ पे कोई डिमांड नहीं था, लेकिन जैसे आईपीओ ओपन हुआ इसका डिमांड आया और इसका जो GMP हो गया वो 50 रुपीज़ पर शेयर्स के करीब हो गया है। और अगर हम इसके लॉट साइज की बात करें तो इसका जो लॉट साइज है वो है आपका 27 का। तो इस आईपीओ से कितना लिस्टिंग गेंस मिल सकता है? Lot size into grey market premium, that means to यहाँ पे अभी आपको लगभग 1300 करीब लिस्टिंग गेंस मिलता हुआ दिख सकता है एज ऑन 22 April 2022, क्योंकि 22 अप्रैल को भी इसका grey market premium 50 rupees पर शेयर है। लेकिन ग्रे मार्केट प्रीमियम भरोसेमंद नहीं है, इस पर आप उतना ज़्यादा ट्रस्ट नहीं कर सकते हो। कंपनी का सब कुछ देखो, कंपनी का सब कुछ ठीक ठाक है, फाइनेंशियल्स भी बेहतरीन है, वर्किंग भी बहुत ज़्यादा है, वेट भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन एक ही चीज़ प्रॉब्लम है, ओवर प्राइस्ड आईपीओ है। और रिसेंट टाइम्स में सारा आईपीओ आपको ओवर प्राइस डाला गया है और इसमें भी सिर्फ छोटा सा 1500 करोड़ में से 280 करोड़ रखा गया है फ्रेश इशू के लिए, बाकी मैक्सिमम आपका ओ एफ एस ही है। तो जैसे ही मैक्सिमम ओ एफ एस आता है तो क्या होता है, ओवर प्राइस्ड आईपीओ आने के चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं, इसलिए ये आईपीओ भी आपका ओवर प्राइस्ड है। अब आपको फाइनल डिसीजन क्या लेना, इस आईपीओ में आपको अप्लाई करना है या फिर इसको अवॉइड करना, वो आप खुद ही डिसाइड कर लो, क्योंकि मैंने यहाँ पे आपको लगभग सारा कुछ डिटेल्स बता दिया है। अब आपको डिसाइड करना है कि इस ओवर प्राइस्ड आईपीओ में आपको अप्लाई करना या फिर इसको अवॉइड करना। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा आईपीओ एनालिसिस वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, क्योंकि इस तरह के और भी आईपीओ आने वाले हैं, हम आपके लिए बेहतरीन आईपीओ एनालिसिस वीडियो लाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।